कि दोस्तों स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल और विज एफिक्स पे दोस्तों आज मैं आपको बताने जा कि आफ्टर इफेक्ट के जो टैंपलेट्स होते हैं उनके अंदर हम कैसे वीडियो को डालते हैं कैसे की इस्टिल इमेज इसको डालते हैं आईए मैं आपको बताता हूं जैसे कि आप देख सकते हैं यह कुछ टैंपलेट्स हैं यह इस टाइप के यह देखिए अब यह देखने में आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे लग रहे हैं आप इनको वीडियो साइड से पर्चेज भी कर सकते हैं यह देखिए अब यह हमने इसकी सोर्स फाइल यह होती है इसको हमने उपन कर लिया है यह देखिए यह सोर्स फाइल हमने अल्रेडी उपन कियुए है है ना अब आप यह देख सकते हैं कि कि इसके अंदर अबी कुछ भी नहीं है यहाँ पर हमने क्या करना है सबसे पहले इसकी मूवी आप यह देखिए यह प्ले कर रहे हूँ खुछ भी नहीं है इसके अंदर और यहाँ पे क्या रखना है जब भी आप इस पे काम करें दोस्तो इसकी जो रेजुलेशन जो है आपने हाप पे रखना हमेशा इसको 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 हाप पे या थड़ पे हाप पे या थर्ड पे आपको रखने का यह benefit होगा कि आप smoothly इसमें easily work कर पाएंगे जब final render हम करते हैं तब full में करते हैं अब यह देखिए मैं इसको third पे कर देता हूँ इसमें image थोड़ा सा जोना खराब आएगी लेकिन उसके बाद जब आप full पे करते हैं इस point पे डालेंगे इसको तो सही आएगी अब देखिए इसके लिए कैसे हम यूज करेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर element में जाना है इस टाइप से elements slides यह देखिए यह slides इसमें बनी हुई है यानि कि आपको search करना है कहाँ पर आपकी images बनी हुई है slides बनी हुई है अब यह देखिए यहाँ पर हम जाते हैं click करते हैं click करने के बाद में आपने double click कर देना है और double click करने के बाद आप यह देख सकते हैं यहाँ पर एक slides आपकी आ गई है इस टाइब से हम इसको यहां से बंद कर देंगे और यहां से एक हम क्लिक करेंगे इंपोर्ट कि इंपोर्ट में हम क्या करेंगे हमारी जहां पर इस्टील में जिसे यह देखिए मैं मीडिया टॉक की कुछ इस्टील इमेजिस ले रहा हूं यह इस तिलिम में यहां पर ले रहा हूं कुछ इनको मैं सेलेक्ट कर लेता हूं अब यहां पर पुल पांच इमेजिस आई है उतके बाद मैं और भी मेजिस ले लेता हूं यहां पर यह देखिए अब आपने करना क्या है इन सारी मेजिस के लिए एक यहां पर यह फोल्डर है कॉर्णर पर हमारा यह वाला फोल्डर यह यहां पर एक फोल्डर क्रीट करना है आपको यह देखिए यहां पर फोल्डर मैंने क्रीट कर दिया और यहां पर हमने लिखना है निखिल यहां पर लिख दिया हमने निखिल और निखिल के अंदर आप देख सकते हैं यह सारी इमेजिस आ गही है आपकी यह देखिए यह भी इमेजिस उठा के हम इसी फोल्डर में डाल देते हैं यह देखिए अब क्या करना है हमने इसको सेलेक्ट करना है और कंट्रोल आल्ट और स्पेस ऐसे करके इस पर डाल देना है यह आप सिंपली ऐसे भी कर सकते हैं अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसको यहां से क्लिक कीजिए और यहां से सिंपली उठा के ऐसे ड्रैक करके यहां पर डाल दीजिए यह देखिए और यहां पर आपका होता है किलिक करते हैं यहां पर इस पॉइंट पर तो यहां पर होता है आपका स्केल यानि कि आप स्केल के थूरू भी कर सकते हैं या डारेक्ट इसको इमेज को ऐसे खीज़ के कर सकते हैं यह देखिये अब हम इसको बंद कर देते हैं देन हम दूसरी में जिस लेते हैं उसके आब आपको फिर दुबारा जाना है सलाईट टू में भी आप देख सकते हैं यह यह यहां पे कीजीए आप कंट्रोल आल्ट और arrow key का button होता है उसको कर सकते हैं और control alt और fk through याद रखे हैं दोस्त control alt और fk through आप fit to window इसको कर सकते हैं इस type से ठीक उसी तरह slide 3 लेते हम यहां पर हम लेते हैं और इसको ऐसे ड्रैग भी कर सकते हैं आप इसको आप ओफ कर लीजिएगा इस वाले point को यह देखिए और यहां पर control alt आफ ऐसे ऐसे कर दीजिए स्लाइड फोर लेंगे हम उस पर भी सेम क्लिक करेंगे यह डवल क्लिक कर रहा हूं मैं यह द्यान रखिएगा तभी आपकी यह open होगी यहां पर आपने इमेज सेलेक्ट करने हैं कौन सी डालनी आपने और यह इसको ऐसे कर दीजिए और control alt आफ ऐसे कर दीजिए 5 पर आपकी इस टाइब से सेवन पर यानि कि जितनी भी आपके पास में स्लाइड होंगी उन सबको आपने चेंज करना है यह देखिए इस टाइब से स्लाइड एट इस टाइब से आपकी आएगी स्लाइड नाइन आपकी इस टाइब से डवल क्लिक करना है दोस्तों याद रखिएगा आप चाहे डारेक्ट इसको बंद करके ऐसे भी ड्रेक कर सकते हैं किसी भी क्लिप को इस टाइब से और स्केल के तरू यहाँ पे एक पॉइंट होता है यहाँ यहाँ पे स्केल के तरू आप इस टाइब से भी इसको कर सकते हैं या इसको मैनुवली भी खीच के आप ऐसे कर सकते हैं फिट कंट्रोर्ड आल्ट एफ अगर आप दवाएंगे तो एकदम नॉर्मली फिट हो जाएगा वह सौट कमांड होती है कि इसके बाद आता है आपका । यह देखिए हैश्य चैन रहे ए नाइन हम कर चुके नाइन में हमने में डाल दिया और टैन में कि यह हमारी इमेज आ गी कि यह वाली अब इसमें हम एक और डालेंगे है न यह देखिए यह 10 में हमने एक और यह श्लाइड डाल दिया और एफ कर दिया है अब आपका यह इसके अंदर सबके अंदर श्लाइड आ गई है ओटोमेटिक यह देखिए इएट आ गी है आप देख सकते हैं सेवन आ गी है फाइव आ गी है और थरी टू स्लाइड अब हमने करना क्या है यहां पर आपके पास यहां पर ऑफ्षन आ जाता है जब आप शुरू में प्रोजेक्ट होते हैं यह फूल मुवी का इसा पर आपने देखना है यह सब आपके इस टाइब से आगे, दोस्तों आप सवाल यह उठता है कि इस पर से टेस्ट कैसे हटाएए, यह जो टेस्ट आपका आ रहा है, इस टेस्ट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बंद कर रहा हूँ, मैं यह टाइठल्स, यह आपके सारे टाइटल होते हैं जो कि यहां पर आ रहे हैं आप टाइटल रखना चाहें तो रख सकते हैं नहीं तो इनको हटाना पड़ेगा डवल किलिक करना पड़ेगा आपको यहां पर टाइटल पर और यहां पर जाके इस आई पर जाके आपको इसको हटाना पड़ेगा बारी बा आपका ओटुमेटिक हड जाएगा दोस्तों यह देखिए कि छार पे गए आप टाइटल आपने हटा दिया यहां मैं यहां प्यक् buttons प्र要 practal है यहां से टाइटल हटाते चले जाएगे कि की यह शेट फैयँ यह हटा दिया इसाथ पर गई यह आपका टाइटल अभी आ रहा है यह देखिए यह टाइटल आ रहे हैं आपके इनको क्या करना है आपने हटा देना है कि इस आप देख सकते हैं कि यहां पर यह ताइटल है इनको हम ऐसे करके हाट तकि यहां पर बड़ाना पड़ाना पड़ार रहा है यह यह तो आप देख रहे हैं ना कि यह आपके टाइटल जितने बी टाइटल थे मैंने यहां से हाट आदिन तो हम देखेंगे कैसे फाइनल अगर आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या है यहां पर corner बर में आपके एक button होता है यहां पर आपको राइट कलिक करना है और full movie पर इहां पर click कर देना है यह देखिए दोस्तों अभ आप देख सकते हैं यह आपका full movie मूवी का test आगया यह यहаков जये देखिए यह image आपकी यह आगी है अब यह image आपकी फूल नहीं हुई है इस पर किलिक कीजिए आप और यह आपकी slide जो रहती है यहाँ पर नीचे इस पर आपने किलिक करना है यह देखिए यह आपकी slide नहीं हुई है इसको खीच के आप ऐसे ड्रेक करके इस टैप से कर दीजिए ठीक है आप चाहें तो इसमें brightness contrast भी डाल सकते हैं ब्राइट करना चाहें ब्राइट करना चाहते हैं तो यह brightness आप डाल सकते हैं इसमें यह देखिए कि यह थोड़ा सा brightness contrast आपका आगया है ताकि आपकी पिच्चर अच्छी लगे यह देखिए मैं इस सब में brightness contrast डाल देता हूं जैसे कि आपने इस image पर डाला है तो इसके effect को लेना है आपने control C करना है copy करना है और इस पर जाना है slide पर और यहां पर उठाके इसके टाइम लाइन पर नहीं इसके इस वाले point पर यहां पर इस view में जहां effect control होता है यहां पर उठाके आपको पेश्ट कर देना यह देखिए यह आप आ गए यह आपकी slide complete नहीं है इसको हम यह आप देख रहे हैं यहां पर इसमें button लगा हुआ यह जो चीज है आपका scaling हो रखी है इसमें इसको हटा दीजिए frame को क्योंकि already slide इसी तरीके से वह बनी हुई है यह देखिए यह भी आपका जूमकार है इसके frame की framing लग गी है इसमें यह की framing आप scaling के point से आप हटा दीजि यह 7 में भी problem हा गयी है इसको यहां से जाकर आप फटा दीजिए यह keyframes जो आपके होते हैं के समझ रहे ना आप निखिल आपकी समझ में आ रहा है यह आप यह जो अटा रहे हैं यह पिर दुबारा वो तो उसमें वीडियो सब्सक्राइब नई दूआरे नहीं लगें यह आप देख सकते हैं यह मैं हटा देता हूँ इस ताइप से यह अप फिट हो गया आपका पूर के यह ज़रूरि निया हर एक में आपको मिलेंगे यह हर एक में नियोते हैं ये कुछ images में लग चुके हैं यह इस टाइप से अच्छा यह टाइटल हमारे ओलेडी लग चुके हैं यहां पर सब जगाद यह देखिए कलर आपको मैंने बता दिया कि कलर कैसे पेश्ट करते हैं यह कैसे यहां से लीजिए और यहां पर आप पेश्ट कर दीजिए यह देखिए अब final view आप इसका यहां से देखिए full movie यह देखिए यह देखिए यह आपको फुल मूवी कर देना है यह देखिए अब इसका ओरिजनल यह साइज आपका निकल के आगए फुल क्यों करना है हुँ फुल मूवी इसलिए करते हैं यह देखिए यह अभी भी आपके एक इमेज इस बच रही है यह वाली इस पर भी डवल की दिये और स्लाइट पर ज यह और इमेजिस तो आपके नहीं रह गई है यह देखिए यह यह इमेजिस आपके रह गई है टू नंबर कि सबसे पहले यह फ्रेम डिलेट कीजिए क्योंकि फ्रेमिंग इसी पर हुई है अब यह देखिए यह आपके फूल इमेजिस पूरी की पूरी हो गई है इस पर भी आपकी की फ्रेमिंग लगी हुई है अच्छा स्लाइड पर जाईए यहां से इसको डिलेट कर दीजिए और यहां पर इसको डिलेट कर दीजिए अब यह फाइनल हो गया यह देखिए यह अब आपका फाइनल हो चुका है ठीक है अब यहां से इसकी आउटपुट हम कैसे देंगे यह देखिए हम यहां पर जाते हैं प्री रेंडर में जाके आपने क्या करना है प्री रेंडर प्री रेंडर में आप देख सकते हैं यहां पर आपका प्री रेंडर आ गया है और यह जो मोई बनी हुई है इन सब को आप ड जाएंगे सबसे पहले क्या करना हSpeed है हमने यहाँ पे देनीruktur औरOS इसको करें बसका है। सूखना समेट करने के निखे नान देते हैं इसको हम सेव करेंगे यहाँ करने के नेखें का एद्फ़ेंद के बाद हम इस प्रशöyle ले global g वकितली आजियु भी लगता हैं है क्योंकि अगर आपको अच्छी क्वालिटी चीए तो उसके लिए आपको टाइम थोड़ा सा देना पड़ेगा कि यह देखिए आपकी मूवी बननी चालो हो गई है यहां से अ तो इस तरह हम मूवी की आउटपुट निकाल सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नहीं चीजों के बारे में कि आफ्टर इफेक्ट के अंदर टेंपलेट रेडिमेट टेंपलेट्स वगारा का आप कैसे यूज करते हैं और भी चीजे बता नमस्कार दोस्तों कर दोस्तों